कि नमस्ते मैं डॉक्टर अनुजा किलेकर मैं साइक्याट्रिस्ट हूँ डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ और किलेकर तुर्ण कर ना नर्सिंग हों घोडबंदर ठाने मुंबई महाराश्ट्र में आज हम बात करेंगे डाइजेस्ट्ट्व प्रॉब्लम्स याने पच्चन क्रिया जो होती है उसकी तकलीफ कुछ लोगों में होती है जिनका कहीं न कहीं रिलेशन स्ट्रेस से होता है या मानसिक तकलीफ से होता है कुछ दिनों पहले मेरे पास एक लेड़ी आई थी जो बहुत शिड़ी थी याने उनको मेरे से बात करने में कोई इंट्रेस नहीं था हस्बन उसको जबरदस्ति लेके आये थे और हस्बन का कहना था कि इसका पेट का कुछ प्रॉब्लम है और यह इसको साइक्याट्रिस को दिखाने के लिए कहा गया है लेकिन यह रेड़ी नहीं है साइक्याट्रिस को मिलने से तो इसलिए मैं उसे जबरदस्ति लेके आया अब जब मैंने लेडी से बात किया तो उन्हें मैंने बात करने के लिए शुरुआत की तो वो लेडी एकदम से शुरू हो गई कि मैं पागल हूँ क्या मुझे क्या जरूरत है साइक्याटरिस के पास भेजने की डॉक्टर्स बिना वजय मुझे साइक्याटरिस के पास भेज रहे और मुझे पागल ठहरा रहे है ऐसा वो ऐसे मोड में थी फिर मैंने उनको शांद किया उनसे बात की कि आप मुझे प्रॉब्लम बताईए और फिर हम आगे-आगे जैसे मै बात आपसे करूँगी मैं उसको समझाँगी तो उनका केस ऐसा था कि तीन-चार महने से उन्हें पेट में फुगारा जैसा है ने फुलने का प्रॉब्लम था पेट साफ नहीं हो रहा था बार-बार जाना पढ़ रहा था और अगर पेट और फिर भूग भी नहीं लग रहे तो इसके लिए उन्होंने काफी डॉक्टर्स किये फैमिली फिजिशन से लेके स्पेशालिस से लेके सब डॉक्टर्स हो चुके और जो भी उससे रिलेटेड जांच है खून की रहो या कोई रिपोर्ट्स रहो सिटी स्कैन एमार आए और जो भी अदूर्बिन का वो जो न झाने निकलाने सबी कहान था कि फोड़ा हो सकता है कुछ निकल की रहा है तकलिफ हो रही है मेरे से काम नहीं हो रहा है और उसकी वज़े से उन्हें चर्चड़ापन हो रहा था लेकिन डॉक्तर का यही कहना था कि शायद आपने साइकार्ट्रिस से मिलना चाहिए लेकिन वह लेड़ी रिलक्तन थी। वह चाहती नहीं थी कि शाओती यह मिले लेकिन आखिर में जब भी हो गया की तो फूण को मैंने पूछा कि आपको कोई stress है क्या कुछ आपको तकल Monte है क्या और ऐसे बातों में वो लेड़ी ने मुझे यही बताया कि मुझे कोई stress नहीं है ऐसाफ चल रहा है मेरे बच्चे बहुत अच्छे हैं लोग पशका है गर में donate warrior family hai hai husband कमें मुझे कोई problem नहीं मैं जब चाहूं तब बहार जाती हूं काम करना है तो करती हूं तो मैं कर भी नहीं लिया तो भी कोई problem नहीं है मेरी husband कोई मुझे है डाटते किंगे कें द生 ने भात यूव कहिंको बात पर उन्होंने दो तीन बात स्ट्रेस किया कि नहीं मैं घर खुटका लेना चाहती हूँ और हमारे उसके वज़ा से जगड़े होते हैं और फिर एकदम से उन्होंने बात की कि मेरी फ्रेंड मुझे मिली थी स्कूल फ्रेंड तीन चार मेने पाच मेने पहले जब मैं मेरे मैं के गई थी और उससे मेरी बात हुई और मुझे बहुत खटका कि वह एकदम से नॉर्मल घर में उसकी शादी हुई उसका हजबन इतना कमाता भी नहीं है लेकिन उन्होंने घर ले लिया और मेरा हजबन अच्छा कमाता है फिर भी हमारे पास घर नहीं है तो यह बात जो भी घर में बढ़ गए है और चिरशिड़ापन उसका बढ़ गया है तो फिर जब मैंने उनको वो नोटिस करवाया तब फिर उनको लगा कि हाँ डॉक्टर बराबर बोल रहे है शायद तभी से मेरा यह प्रॉब्लम शुरू हुआ है और फिर उन्होंने बोला कि हाँ मैं ज उसका कनेक्शन कहां तक है तो ऐसे काफी स्ट्रेस हमारे आजू आजू होते रहते हैं हमारे पे हमको तकलीव देते रहते हैं लेकिन हम उसे पहचान ही नहीं पाते स्ट्रेस अलग-अलग प्रकार के होते हैं जैसे फैनैंशल स्ट्रेस है फैमिली स्ट्रेस है घर के की काम है घर का सब देखना पड़ता है और यह सब देखते देखते पर ऩोग में आजाता है ड़िय का का॓फ ही लोगों की नेचर थाल बहुत SaTS अपार सेनसेटिभी होता है उमोशनल होता है छोटे खोटी बात को लेका चांब है जाना उसके बारे मेंBaby john और फिर कही न कही वो तकलीफ देता है। सबकॉंशन मायन्द में वो फिछ बैटता है। और उपरी Jewish mind में भली हमें लगे कि कि नहीं मुझे कोई अजिक है जो चल रहाे जलने दो। लेकिनager subconscious mind में इतना deep बैट जाता है कि उसकी तकलीफ आपको होती है लेकिन आपको यह समझ में नहीं आता है कि उसकी तकलीफ हो रही है तो इसलिए बात छोटी भी होई तो भी उसकी तकलीफ हो सकती है तब और इसमें क्या-क्या है कि लक्षन अलग-अलग होते है जैसे कि इसका लोग काम भी ठीक से नहीं कर पाते हैं फीर इसके लिए काम नहीं कर पाते हैं साफ होने के लिए लेते हैं कभी मोशन हुए तो रुकने के लिया दवाई लेते हैं और इसका टोल कहीं नार्मल लाइफ पर पड़ता है क्योंकि क्या होता है कि यह क्रॉनिक चलते ही रहता है और फिर उसका घर में भी लोगों को भी उसका बहुत चिंता होता कि पपरे क्या हो रहा इनके साथ इनको क्या तकलीफ है कुछ निकल नहीं रहा है सब रिपोर्ट्स नौर्मल है सब कुछ कर चुके है लेकिन फिर निकलता क्यों नहीं है इसमें से कुछ तो फिर उसकी वज़ा से घर में भी लेकिन उसका बहुत बढ़ा यह बन जाता इशू तो इसलिए यह अगर हमने जल्दी से notice कर लिया कि यह problem और अगर हमें सलाह दे रहे हैं doctors कि यह psychiatric problem है report सब medically सब reports normal है तो जरूर हमने psychiatrist को दिखाना चाहिए उसमें मन में शक रखे या फिर उसके लिए psychiatrist के पास जाना है इसलिए मन को रुकाना नहीं चाहिए क्योंकि जो जरूरी है वो करना जरूरी है ऐसा नहीं है कि हम घर में बैटके इलाज कर सकते है उसका और आप अपकी तरफ से कर चुके होते है सब कुछ लेकिन अगर उसमें से कुछ निकल नहीं रहा है तो psychiatrist को दिखाने में कोई लज्जा नहीं है कोई डर नहीं है कुछ नहीं है तो इसलिए आपको problem हो तो आप दिखाईए अब जब यह lady मेरे पास आई तो मैंने उसको फिर समझाया उसको convince किया कि यह problem कैसा related है तो वो समझ गई उसको खुशी भी हुई कि मेरे problem का कही न कही solution निकला है जो कि इतने दिनों से 4-6 मैंने से चल रहा था उसे भी पता नहीं था कि यह solution कब निकलेगा लेकिन मेरे पास जब वो आई इसका solution निकला वो बहुत खुश हुई उसने medicines लेने के लिए भी वो राजी हो गई और उसको मैंने जब शुरू किया medicines तो कुछ ही दिनों में उसको फरक नजर आया उसके जो stress था उसका जो problem था उसका दिमाग शान्त हो गया चरिशड़ापन कम हो गया पेट की जो तकलिफ्ती वो कम हो गई और अभी वह मैंने दवाई ले रही है इसमें क्या होता है कि anti-depressants अच्छा काम करते हैं और फिर क्या होता है कि stress कम करने के लिए anti-depressants है जो effect अच्छा देते हैं बस इतना ही है कि immediate effect नहीं मिलता है at least 10 to 15 days treatment की जरूरत है continuous और फिर धीरे धीरे effect दिखता है और कमस कम 6 महनों तक ये medicines treatment continue रखना पड़ता है इसके साथ साथ psychotherapy, individual counselling जैसे मैंने बोला कि ये lady का problem कुछ और ही था life में ऐसी काफी incidences होते हैं जिसको हम देखकर भी अंदेखा करते हैं हमको लगता है कि इसका कोई हमारे life से अभी relation नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है कहीं न कहीं वो हमारे दिमाग को टोल देता ही है तो इसलिए individual counselling इसमें बहुत मदद करता है hypnotism से काफी लोगों को इससे फाइदा हुआ है तो ये थी पेट की तकलीफ याने digestive problems का brain से याने stress से क्या नाता है और कैसा वो effect देता है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप like कीजे, share कीजे, subscribe कीजे, जादा से जादा लोगों तक पहुचाने में हमारी मदद कीजे आप subscribe करेंगे, share करेंगे तो जादा लोगों तक ये वीडियो पहुचेगा और जीने भी जरूरत है mental help की उन्हें वो help मिलेगी आपको इसके बारे में और जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे करतुर्ण कर साइट के नर्सिंग होम के contact number पे contact कर सकते हैं हमारा contact number है 950-330-9619 नमस्कार